Hello everyone, I am your teacher for this question. Let me explain this question to you now. If 20 comma minus a lies on L whose graph is given, then the value of a is option A minus five, option B five, option C minus ten, option D ten. यहाँ पे देखिए आपको कहा गया है ट्वेंटी कॉमा माइनस ए यदि आपका लाई कर रहा है एल के ऊपर, तब आपका ग्राफ के अंदर दिया हुआ है आपको, तब आपको यहाँ पे ए की वैल्यू बतानी है। तो ये आपका एक्स एक्सिस है, ये आपका वाई एक्सिस है, ये आपका एल है यहाँ पे। अब देखें यहाँ पे जो आपका एक पॉइंट है, इस पॉइंट यहाँ पे ये इंटरसेक्ट कर रहा है, यहाँ पे इस एल के ऊपर यहाँ पे कट कर रहा है ये, तो ये आपका हो जाएगा ट्वेंटी कोमा फाइव। ये पॉइंट आपका कितना हो जाएगा ट्वेंटी कोमा फाइव। तो यहाँ पे गिवन आपको क्या है ट्वेंटी कोमा माइनस ए, ये आपका क्या कर रहा है लाइज ऑन एल, ये आपका एल के ऊपर लाई कर रहा है। अब देखिए यहाँ पे फ्रॉम ग्राफ, ग्राफ से देखिए फोर, यहाँ पे हमने क्या राइट किया four x is equal to twenty, then यहाँ पे y कितना मिल रहा है आपको y is equal to five. तब देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, जो आपका ये ट्वेंटी कोमा फाइव है ये भी आपका किस पे लाई कर रहा है लाइज ऑन एल, ये भी आपका लाई कर रहा है एल के ऊपर। On comparing, comparing with twenty comma twenty comma minus a, इसको हमने क्या किया ट्वेंटी कोमा माइनस ए के साथ कंपेयर कर दिया, तब आपका यहाँ पे ए इज इक्वल टू कितना आ जाएगा, ए इज इक्वल टू आ जाएगा माइनस फाइव। हेंस आंसर कितना हो जाएगा यहाँ पे आपका, hence a is equal to minus five आपको मिला। एंड इसके अकॉर्डिंग यहाँ पे आपका ए, ऑप्शन ए आपका करेक्ट हो जाएगा। I hope you understood the explanation. Thank you.